मुझे ऐसा लगता है कि अगर सुप्रीम कोर्ट भी अगर कहने लगे इस तरह की बातें और सुप्रीम कोर्ट भी अगर कोरोना को लेकर चिंता में आ जाए तो आप समझ सकते हैं कि परिस्थिति कितनी भयानक हो चुकी है। आप सभी लोग जानते होंगे कि हमारे एक पूरे देश के लिए एक सुप्रीम कोर्ट होता है। पहले आप देखते हैं कि हाई कोर्ट होता है। जब आपको, आप कोई केस हाई कोर्ट में हार जाते हैं तो उसके बाद आप लोग सुप्रीम कोर्ट भी जाते होंगे। और आर्टिकल 124 यानी कि अनुच्छेद 124 में सुप्रीम कोर्ट के यानी कि सर्वोच्च न्यायालय के गठन का प्रावधान किया गया है। और आप सभी लोगों को मालूम होना चाहिए कि 28 जनवरी 1950 को भारत में सुप्रीम कोर्ट यानी कि सर्वोच्च न्यायालय का गठन हुआ था। खैर, अभी हमें बात करनी है कि आखिर क्या कहा है सुप्रीम कोर्ट ने। और चलिए कम से कम देर से जागे, जागा तो कम से कम सुप्रीम कोर्ट। अगर आप समझिए कि जब पहली लहर में ही अगर सुप्रीम कोर्ट इतना सचेत हो जाता, अगर तभी वो हस्तक्षेप कर देता, तो मुझे लगता है कि इस परिस्थिति में हम लोग कभी ना पहुंचते। अदालत की चिंता की बात करें तो कोरोना पर सुप्रीम कोर्ट ने भी चिंता जताई थी और अदालत ने तो इसे राष्ट्रीय आपातकाल जैसा बताया है। आप जानते हैं कि जब कोई विकट परिस्थिति आ जाए, बहुत बड़ी समस्या हो जाए, किसी देश से युद्ध हो जाए, या फिर समझ सकते हैं कि आप लोग वित्त की यानी कि अर्थव्यवस्था पूरी तरह से ध्वस्त हो जाए, तब आप देखते हैं कि राष्ट्रीय आपातकाल की बात की जाती है। और आप इससे समझ सकते हैं कि चिंता कितनी भयानक बनी हुई है कि राष्ट्रीय आपातकाल तक की बात की जा रही है, अदालत राष्ट्रीय आपातकाल की बात कर रहा है। तो अभी भी आपके पास वक्त है, आप अपनी सेफ्टी रखिए और परिवार की सेफ्टी रखिए, वरना स्थिति आप समझ सकते हैं क्या बनी हुई है। साथ ही अदालत ने निपटने के तरीकों को लेकर सरकार से कार्य योजना मांगी है। यानी कि कहने का मतलब है कि तुम्हारे पास क्या प्लानिंग है कि इससे किस तरह से निपटेंगे आप। जब निपटने की, निपटने लायक थी स्थिति, तब आपने नहीं निपटा उससे। अब हाथ से निकलती जा रही स्थिति, तब आप सोच रहे हैं। चलिए देखते हैं आगे क्या होता है। और आप जान रहे हैं कि एक बहुत बड़ी संख्या कोरोना पॉजिटिव भी पाई जा रही है और डेथ भी बड़ी संख्या में हो रही है, ठीक है। और आप समझ सकते हैं कि ऑक्सीजन की कमी से कई लोग मारे जा रहे हैं और आप समझ सकते हैं कि क्या स्थिति बनी हुई है हॉस्पिटलों की। कोरोना की दूसरी लहर रोंगटे खड़े कर रही है और हालात से निपटने में केंद्र और राज्य सरकारों की लाचारी भी सामने आ गई है। और अब तो केंद्र सरकार यहाँ तक कह दिया है कि जो स्वास्थ्य व्यवस्था का मसला है ये राज्य सरकारों के अंडर आता है और राज्य सरकारें अपना काम देखें, यानी कि उसने अपने हाथ पल एक तरह से धो लिए हैं।
अपना पल्ला झाड़ लिया है, अब मरे या जिए कोई मतलब नहीं रहा लगभग। महामारी की सबसे ज़्यादा मार झेल रहे राज्यों में आप देखेंगे महाराष्ट्र टॉप पर बना हुआ है। दिल्ली, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान में अस्पताल ऑक्सीजन की भारी किल्लत से जूझ रहे हैं। ये आप लोग न्यूज़पेपरों में सुन रहे होंगे, कई वीडियो भी आप लोग देख रहे होंगे। आपके राज्य की किसी भी राज्य की स्थिति ठीक नहीं है, फिर भी आप देख रहे हैं कि दूसरी तरफ बड़ी बड़ी रैलियां की जा रही हैं। खैर छोड़िए वो। और आप देखेंगे यहाँ ज़्यादातर अस्पताल कुछ ही घंटे की ऑक्सीजन के सहारे चल रहे हैं। ये हालात पिछले तीन चार दिन में कुछ ज़्यादा ही बिगड़े हैं और हालात यह हो चली है कि अस्पतालों में बिस्तर और ऑक्सीजन ना होने से नए मरीजों को भर्ती करना ही बंद कर दिया है। कई जगह तो सुनने को ये भी आ रहा है कि टेस्टिंग ही ख़त्म कर दी है। और जब आप जानते हैं कि मेरे शरीर का अगर टेस्ट नहीं होगा, जांच नहीं होगी, तो पता कहाँ से चलेगा कितनी बीमारियां भरी पड़ी हुई है। ठीक है। और गौरतलब है कि देश में कोरोना से 24 घंटे में मौतों का आंकड़ा 2000 के ऊपर निकल गया है और 2000 आप समझ सकते हैं क्या स्थिति है। इतना ही नहीं, देश में एक दिन में सवा तीन लाख संक्रमित और बढ़ गए हैं, यानी कि साढ़े तीन, तीन, साढ़े तीन के करीब आपके डेली आ रहे हैं केस। ठीक है, 24 घंटे के भीतर इतने संक्रमितों का बढ़ना दुनिया के किसी देश का यह अब तक का सबसे बड़ा आंकड़ा है, यानी कि सबसे हाईएस्ट, यानी कि इतना ही है, यानी कि हमारे देश में सबसे ज़्यादा केस आ रहे हैं डेली। इतने केस किसी भी देश में नहीं आ रहे हैं, ना तो अमेरिका में, ना किसी और देश में, ठीक है, और ना ही चाइना में, ना कहीं। ठीक है, अगर हालात बेकाबू नहीं होते तो दिल्ली हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट को तल्ख टिप्पणियां नहीं करनी पड़ती। और अस्पतालों को पर्याप्त ऑक्सीजन नहीं मुहैया कराए करा पाने से नाराज दिल्ली हाई कोर्ट को तो यहां तक कहना पड़ा कि लोगों को मरते हुए नहीं देखा जा सकता है। यानी कि आप समझिए कि उपाय भी हमारे पास है, फिर भी हम लोग उन्हें नहीं कर पा रहे हैं। और अदालत का रोक अदालत का रोक गौरतलब है कि चाहे भीख मांगिए, उधार मांगिए या फिर चोरी कीजिए, आप समझ रहे हैं ये कौन टिप्पणी कर रहा है, अदालत कह रही है। कितनी गंभीर समस्या बन चुकी है। किसी भी सूरत में अस्पतालों को ऑक्सीजन उपलब्ध करवाइए। आप अपने बच्चों से तभी तो कहेंगे कि आप डकैती डालिए, चोरी करिए, किसी को लूटिए, लेकिन घर में खाना लाइए। जब आप देखेंगे कि खाने से बच्चे मर रहे हैं, खाने से की स्थिति नहीं है, आपके पास व्यवस्था नहीं है, तो आप समझ सकते हैं कितनी भयानक स्थिति बनी हुई है।
मैं किसी को डरा नहीं रहा हूँ, लेकिन सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट की टिप्पणी को देख रहा हूँ कि आप समझ सकते हैं कि क्या परिस्थिति बनी हुई है। इससे आपको क्या होगा कि आप लोगों को भी एक तरह से सचेत हो जाना चाहिए, जागरूक हो जाना चाहिए, ठीक है। हाईकोर्ट की ऐसी टिप्पणी सरकारों की अक्षमता और लापरवाही बताने के लिए काफ़ी है, और जो समझते होंगे वो काफ़ी समझ भी गए होंगे। जब तीन हफ्ते पहले हालात बिगड़ने शुरू हुए थे तभी से ऑक्सीजन की उपलब्धता बढ़ाए बनाए रखने के प्रयास होते तो कई जानें बचाई जा सकती हैं, कई जानें बचाई जा सकती थी। आप समझ रहे हैं कि कितने कई मध्य प्रदेश में आप लोगों को, चाहे फिर महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, फिर दिल्ली में देख लीजिए, कई जगह ऑक्सीजन ना होने के कारण भी लोगों की काफ़ी बड़ी संख्या में मौत हुई है। और आप देखेंगे अभी ज़्यादातर अस्पतालों की हालत यही है और उन्हें ज़रूरत की आधी ऑक्सीजन भी नहीं मिल पा रही है। यानी कि 100% ज़रूरत है तो 50% भी ऑक्सीजन नहीं मिल पा रही है, ये भी देखने को मिल रहा है। और आप समझिए कि हमारे पास एक बहुत लंबा समय था। पहली लहर आपने देखा है कि जब आई, उसके बाद आपने देखा है कि नीचे जाने के शुरू हुए, उसके बीच काफ़ी लंबा समय था, हम लोग व्यवस्था कर सकते थे, स्वास्थ्य व्यवस्थाएँ हम लोग सुधार सकते थे, हम लोग ऑक्सीजन का भंडार कर सकते थे, वैक्सीन का भंडार कर सकते थे। लेकिन आपने देखा किसी ने इसकी ओर ध्यान नहीं दिया, क्योंकि नेताओं को अपने चुनावी रैलियों से मतलब था, उनके लिए चुनाव ही सब कुछ था, चुनाव जीतना ही सब कुछ है, जनता मरे या कुछ भी हो उन्हें इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। लेकिन ये जनता को समझना चाहिए। और आप देखेंगे जब दिल्ली, भोपाल, मुंबई, लखनऊ, जयपुर जैसी राजधानियों में यह हालात है तो देश के दूसरे शहरों में कोरोना मरीज किस दशा में होंगे और इसका अंदाजा आसानी से लगाया जा सकता है। ये तो आप समझ रहे हैं कि ये स्थिति बनी हुई है मेन राजधानियों की, और बाहरी जो आप सोच, सोच, सोच सकते हैं कि स्थानीय जो हॉस्पिटल होंगे उनमें क्या स्थिति बनी हुई होगी। आप जानते हैं कि जब किसी नेता की कोई कोरोना पॉजिटिव पाया जाता है तो वो वीआईपी हॉस्पिटल में उसके लिए व्यवस्था हो जाती है। अभी कल ही मैं कहीं न्यूज़ पढ़ रहा था कि वो आपके जो बनारस है उत्तर प्रदेश में, वहाँ किसी नेता को आप समझ सकते हैं कि बेड की व्यवस्था हो गई। वहीं आप समझ सकते हैं कि एक स्टूडेंट था, कोई रिसर्च कर रहा था बनारस यूनिवर्सिटी में, उसकी डेथ हो जाती है बेड ना मिलने के कारण, और दोनों एक ही टाइम पर जाते हैं। और आप समझ सकते हैं कि वो स्टूडेंट कई दिनों से लाइन में लगा रहता है, चक्कर लगाता रहता है, फिर भी उसे व्यवस्था नहीं होती है, और नेताजी को एक दिन में व्यवस्था हो जाती है। तो यहाँ से समझ सकते हैं कि नेता की कीमत, नेता की जान की कीमत और आम व्यक्ति की जान की कीमत क्या है।
और इसमें आप देख सकते हैं दिशा में होंगे, इसका अंदाजा आप लोग आसानी से लगा सकते हैं, इसमें कोई शक भी नहीं होनी चाहिए। और महामारी से निपटने के लिए मरीजों की अस्पतालों में देखभाल और उनके लिए बिस्तर और ऑक्सीजन और साथ ही टीकाकरण अभियान जैसे मुद्दों पर सुप्रीम कोर्ट का संज्ञान लेना महत्वपूर्ण बात है। और अक्सर यह देखने में आता रहा है कि महामारी से निपटने संबंधी मुद्दों को लेकर केंद्र और राज्यों के बीच तालमेल का अभाव रहा है। और मैंने आप समझ सकते हैं कि जब कोरोना महामारी आई हुई थी तब भी हम लोगों ने बात की हुई थी कि आप समझिए कि अगर सभी व्यवस्थाएँ ठीक काम करती हैं और सभी मिलजुल कर काम करते हैं तो इससे बेहतर तरीके से निपटा जा सकता था। अब तो आप देख रहे हैं क्या स्थिति बनी हुई है। अब तो आप वो आपका हाई कोर्ट अदालत सही कह रहा है कि भगवान भरोसे बैठिए। कई राज्यों ने तो हालात से निपटने में मदद को लेकर केंद्र पर पक्षपात के आरोप भी लगाए हैं। इसमें आप महाराष्ट्र में भी देखेंगे कि देखिए अब कितना सही है कितना गलत है, लेकिन महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री साहब ने कहा था कि मैंने पीएमओ में कॉल किया तो उन्होंने कहा है कि प्रधानमंत्री चुनाव में व्यस्त है, अभी बात नहीं हो सकती है। तो यहाँ से भी आप लोग काफ़ी कुछ समझ सकते हैं। कई राज्यों ने तो हालात से निपटने में मदद को लेकर केंद्र पर पक्षपात के आरोप लगाए और इससे केंद्र और राज्यों के बीच टकराव की स्थितियाँ पैदा हुई है और खामियाजा जनता को भुगतना पड़ा है। और देखिए हमेशा जनता को ही भुगतना पड़ता है, ठीक है। और हाल ही में आप देखेंगे ऑक्सीजन टीके टीके उपलब्ध कराने में भी ऐसा देखा गया है। और महामारी की तीव्रता और इससे पैदा हुए हालात में केंद्र और राज्य सरकारों का ऐसा रवैया कम से कम जन कल्याणकारी सरकारों का तो बिल्कुल भी नहीं हो सकता है। यानी कि जो जनता के लिए सोचती होंगी वो ऐसा कभी नहीं कर सकते हैं। यानी कि कहने का मतलब है कि आपकी सरकार किस स्थिति में है। यहाँ बुराई फिर भी कह रहा हूँ मैं किसी की बुराई नहीं कर रहा हूँ, जो आपका सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट कह रहा है वही मैं दोहरा रहा हूँ, ठीक है। अगर आपको सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट पर भरोसा नहीं है तो मुझे लगता है देश पर भी आपको भरोसा नहीं रहना चाहिए, क्योंकि आप जानते हैं लोकतंत्र की को अगर लाज बचा के रखा हुआ है कोई तो वो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट है। और आप सभी को मालूम है कि सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट के निर्णय को हर कोई मानता है, तो वो जो बात कह रहा है उस बात को आप लोग भी मानेंगे। यह वक्त आपस में लड़ने या राजनीति करने का नहीं है, बल्कि एकजुट होकर महामारी से निपटने का है। और ऑक्सीजन की कमी दूर करने के मुद्दे पर केंद्र पिछले तीन दिन में ही हलचल में आया दिखाई दिया है। उससे पहले कहा था पश्चिम बंगाल। जो ऐलान अभी किए हैं वे बहुत पहले हो सकते थे और बहुत पहले हो सकते थे। विशेषज्ञों के चेतावनी के बावजूद हमने भविष्य की जरूरतों को नज़रअंदाज किया और तैयारी भी नहीं की है। उसी का नतीजा है कि आज हालात बद से बदतर हो गए हैं और अब अदालतों को आगे आना पड़ा है। और इसमें याद रखिए हम लोग भी उतना ही जिम्मेदार हैं जितने कि नेता हैं।
मैं दिल्ली के कई मंत्रियों को देख रहा हूँ, कई विधायकों को देख रहा हूँ, वे खुद जाके हॉस्पिटल में एक तरह से मरीजों की हौसला भी बढ़ा रहे हैं, उनकी खबर भी ले रहे हैं। मैं किसी की पार्टी से कोई मतलब नहीं, फिर भी मैं कहता हूँ कि देखिए अच्छा काम किया कर रहे हैं। खैर देते रहिए वोट, जान का क्या, जान तो दोबारा जन्म हो जाएगा, वोट थोड़ी दोबारा दे पाएंगे, ठीक है। तो यही कहानी थी, मुझे लगा आज का न्यूज़पेपर पढ़ रहा था तो इन दो बातों को मुझे लगा कि बताना चाहिए, बात करनी चाहिए इन पर, क्या कह रहा है आपका सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट।